हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित बागुल आप सबका आपके चहीते सेक्स एक सुखी जीवन का मंत्र डॉक्टर विजय दहीफले के साथ इस खास कार्यक्रम में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमें जब भी कोई मेडिकल इमरजेंसी आती है या फिर स्वास्थ्य से जुड़ी कोई भी परेशानी सताती है, तब हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम वो सारी चीज़ें हमारे फ्रेंड्स या फैमिली के साथ शेयर करते हैं। पर दोस्तों, जब भी हमें कोई सेक्स से जुड़ी परेशानी सताती है तब हम ऐसा नहीं कर पाते, क्योंकि इस बारे में बात करने में हम शर्माते हैं, हम झिझकते हैं। पर अब शर्माने की, झिझकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि डॉक्टर विजय दहीफले आपके सारे सेक्स रिलेटेड सवालों के बहुत ही पॉजिटिव तरीके से जवाब देंगे। और दोस्तों, शो को शुरुआत करने से पहले जानते हैं डॉक्टर विजय दहीफले इनके बारे में। डॉक्टर विजय दहीफले ये सेक्सोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट और एंड्रोलॉजिस्ट है। डॉक्टर के क्लिनिक औरंगाबाद, हैदराबाद, दिल्ली में द्वारका, pune, नवी mumbai में नेरुल, दादर, अंधेरी, कल्याण, नासिक, अहमदाबाद और दुबई में है। डॉक्टर विजय दहीफले का भारत एवं अन्य देशों में कॉन्फ्रेंसेस और सेमिनार के लिए आना जाना रहता है, जिसमें डॉक्टर सेक्स रिलेटेड सलाह मशवरा करते रहते हैं। चलिए दोस्तों, आपको डॉक्टर साहब के क्लिनिक्स के बारे में पता चल गया है। शो को शुरुआत करने से पहले ही आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूं। डॉक्टर साहब का साउथ mumbai में कुलाबा में नया सेंटर शुरू है, तो डेफिनेटली आप कुलाबा सेंटर में सर की अपॉइंटमेंट लेके पॉजिटिव कंसल्टेशन जरूर पा सकते हैं। शो को शुरुआत करते हैं। सर हमारे साथ है। Sir, welcome to the show.
नमस्ते।
सर, हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल डिसफंक्शन की, और आपको व्हाट्सएप के जरिए बहुत सारे सवाल पूछे जा रहे हैं।
Sure. या sure.
इवन आपके ईमेल पे भी बहुत सारे जन आपसे सवाल पूछ रहे हैं और लोगों को सेक्सुअल डिसफंक्शन के बारे में साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन चाहिए, इसीलिए आपने एक बहुत ही अहम टॉपिक सिलेक्ट किया है जिसमें हम आपसे जान रहे हैं ब्रेस्ट के विभिन्न आकार, इनके बारे में।
Definitely. या यस
तो सर, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा, मैड मेंस ब्रेस्ट ये क्या होता है?
यस सुमित जी, अपने ये सीरीज़ का ब्रेस्ट के डिफरेंट शेप का ये अपना लास्ट मोड के ऊपर आए हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे 27 जो प्रकार है हमने डिस्क्राइब किए हैं mad man's breast.
हम्म। ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
Specially sex education, sexual awareness और सेक्सुअल सेफ्टी, इसके अंतर्गत हमें साइंटिफिक इंफॉर्मेशन ले रहे हैं। नॉर्मल क्या है, एबनॉर्मल क्या है, ये पता चलना चाहिए। Time, place, person, condition, culture, safety and consenting, अपने पार्टनर की सम्मति, अपना ओन और नॉन पार्टनर, उसी के साथ ही नॉलेज अपने को जो ले रहे हो साइंटिफिक मेथड से उसे अपनाना है।
हम्म।
कुछ डाउट्स हो गए तो उसमें से रिमूव करना है। मैड मेंस ब्रेस्ट फिगर में देखते हो पॉइंटेड ब्रेस्ट है, ट्रायंगुलर, ऐसा लग रहा है कोई कोन है, इसका मतलब बेस ब्रॉड है, सामने नैरो होते जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह के ब्रेस्ट जो रहते हैं उसे कहते हैं मैडमैन ब्रेस्ट या ट्रायंगुलर ब्रेस्ट। और उससे क्या होता है, नॉर्मल है, एबनॉर्मल है, या कुछ करेक्शन क्या कर सकते हैं, वो भी हम देखेंगे।
डेफिनेटली सर, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा, इस टाइप ऑफ ब्रेस्ट को किसी और नाम से बुलाया जाता है, पुकारा जाता है, या कोई और नाम भी है क्या?
Yes, yes, definitely. Shipman's breast, inverted cone breast, again the breast which are broad at the base and narrow at the tip.
Okay, hmm Hmm
It's very difficult for keeping a bra or any type of inner garments on that.
Hmm
But why we are looking after such a names?
Hmm
Because when such a couple comes to me in my consultation, just they sit in front of me.
Hmm
So I have to judge. यानी मुझे समझ लेना है भाई इनको क्या हो रहा है, इनको कुछ कंप्लेंट है उसके बारे में, या शेप के बारे में कंप्लेंट है, या कोई और कंप्लेंट है।
जी। हम्म हम्म हम्म
तो एक ही कहूँगा, नॉमेनक्लेचर में जाने की ज़रूरत नहीं ज़्यादा, लेकिन इस तरह के ब्रेस्ट को समझो पार्टनर एक्सेप्ट नहीं करता हो, एम्प्टी ब्रेस्ट लगते हैं बहुत बार, तो उसमें हम कोई फिलर्स डाल के या फैट इंजेक्शन करके उसे नॉर्मल कर सकते हैं।
हम्म हम्म
यही इसके नॉमेनक्लेचर का सिग्निफिकेंस है।
डेफिनेटली सर, शो में एक कॉलर ने फोन किया है, कोलकाता से है उमेश जी।
श्योर, लेते लेते या
उमेश जी, आपका सवाल पूछे, आपका फोन कनेक्ट हुआ है।
हेलो।
जी।
बोलिए।
सर, मेरे पार्टनर के ब्रेस्ट डिलीवरी के बाद बहुत ढीले हुए हैं, तो उसे कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल है क्या?
हम्म ओके।
एक्सेलेंट। यानी ऐसा भी होता है क्या? It's very close observation.
हम्म हम्म जी।
और क्यों होता है? सी, जब प्रेगनेंसी में फीलिंग होता है ग्लैंड्स का मेमोरी, तो साइज़ बढ़ जाती है।
हम्म
डिलीवरी के बाद लैक्टेशन की वजह से भी साइज़ काफ़ी बड़ी रहती है।
हम्म
बहुत बार होता है क्या है सुमित जी, जब बच्चा उसे हम फीडिंग कर रहे हैं, उसे पुलिंग होता है, समझो सपोर्ट नहीं मिलता है मदर की तरफ से, ऐसा पुलिंग होने से स्किन और उसका अंडरनीथ का एरिया वो डाउन हो जाता है, Lax हो जाता है। और जब फीडिंग बंद हो जाएगा छः सात महीने के बाद, तो वही लैक्सिटी मेंटेन रहती है और जिसे उन्हें इंटरेस्ट नहीं आता है, क्रम्पल्ड ब्रेस्ट लगते हैं। तो ऐसे केसेस में है ट्रीटमेंट, इसे ब्रेस्ट इम्प्लांट करके हम उसे अच्छा शेप दे सकते हैं और जिसकी वजह से आगे चल के उन्हें कोई सेकेंड प्रेगनेंसी या किसी तरह से फोर प्ले में भी कोई दिक्कत नहीं आती है।
डेफिनेटली सर, आगे बढ़ते एक और टाइप ऑफ ब्रेस्ट है, डेकोरेटिव टाइप ऑफ ब्रेस्ट, ये क्या होता है सर?
श्योर, यस, डेकोरेटेड।
यस,
आपको पता है अभी फ़िलहाल कुछ टैटो निकालना है, ठीक है, आर्म्स हो गए, पाँव हो गए, लेकिन यहाँ पे चेस्ट के ऊपर स्पेशली ब्रेस्ट के लेटरल एस्पेक्ट में, जो कि अंदर या बाहर हाफ वे में दिखाई दिया जाए, वो करते हैं।
ओके। हम्म हम्म
बहुत बार क्या होता है, पियर्सिंग, यानी फोर प्ले में उसको स्टिमुलेट करने के लिए, आपको पता है निप्पल और एरियोला बहुत सेंसिटिव पार्ट है, तो उसमें कोई गोल्ड का या कोई किसी स्मॉल टाइप के कोई जो ऑर्नामेंट है उसके अंदर डाल देते हैं।
हम्म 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 हम्म।
इसे ऐसे तरह के ब्रेस्ट जिसमें ऑर्नामेंट डालते हैं, कोई टैटो ही निकालते हैं, तो डिज़ाइन ब्रेस्ट कहते हैं। क्या?
तो सर क्या इसे भी कोई और नाम से बुलाया जा सकता है?
Yes sure, tattooed breast, pierce breast, ऑर्नामेंट वियरिंग ब्रेस्ट है ना, इसे ऐसा क्यों कहा जाता है।
okay. हम्म
बहुत बार ऐसे टैटू के लिए मैं एक और सेफ्टी इन्फॉर्मेशन दूंगा, जहाँ पे भी टैटू निकालोगे पहले ध्यान में रखो आपको कोई किलोइडल टेंडेंसी यानी जख्म होने के बाद उभर के ज़्यादा आना वो होगा, उसने नहीं करना है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जहाँ पे किया जा रहा है वहाँ पे नीडल सेफ्टी है क्या, उसका डाई अच्छा है क्या, क्योंकि एक बार एक दूसरे से नीडल एक्सचेंज हो जाए एच आई वी होने के चांसेस रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह के अलग-अलग नेम्स है, हमें इंटरेस्ट है भी उसे कैसे डेकोरेटिव करने में, कैसे उसे फोर में और ज़्यादा मज़ा आ जाए उसके बारे में, बस इसी के लिए इसके नॉमेनक्लेचर हमने देखना है और कोई अदर इंटरेस्ट इसके अंदर नहीं रहता है।
हम्म। डेफिनेटली सर, एक और दर्शक का कॉल है, क्या वो हम ले लें?
श्योर, डेफिनेटली, या
ओके सर, हमारे साथ, अ, शर्वरी जी जुड़ गई है दिल्ली से। मैडम आपका सवाल पूछे, आपका फोन कनेक्ट हुआ है।
Hi sir.
Hello,
ब्रेस्ट फीडिंग करते वक्त पेन होता है तो क्या करें?
ओके।
एक्सेलेंट। देखो अलग-अलग टाइप के कंडीशन है, यानी ब्रेस्ट के फीडिंग के वक्त पेन क्यों होता है, सबसे इम्पोर्टेंट ये बात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत बार क्या होता है, बाइट होने की वजह से, बच्चे जब पीता है उस वक्त बाइट हो गया तो वहाँ पे इन्फेक्शन होता है, तो डेफिनेटली वो पेन करेगा। सेकंड थिंग, बहुत बार ब्रेस्ट अब्सेस, कुछ कारण से वहाँ पे ब्रेस्ट में मिल्क वैसे ही जमा है और उसको मिल्किंग आउट नहीं हुआ है, तो उससे कोई इन्फेक्शन हो गया तो वहाँ पे टेंडरनेस, फीवर, पेन ये होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो ऐसे केस में एक ही कहना है, विशेषज्ञ से मिलके कुछ लगा तो मैमोग्राफी करे, कुछ अंदर पस हो तो उसे एस्पिरेट करे या इंसिजन और ड्रेनेज करके आप उसको ओपन कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन ये होने के बाद वो कम्प्लीटली बाद में नॉर्मल होता है, तो इसे कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं।
डेफिनेटली सर, आगे बढ़ते एक और टाइप ऑफ ब्रेस्ट है क्रायोलास ब्रेस्ट, ये क्या होता है सर?
श्योर, यस, डेफिनेटली। अभी देखो फिगर्स में देखोगे तो वहाँ पे ट्यूबुलर ब्रेस्ट, पेंसिल के जैसे ब्रेस्ट दिख रहे हैं और उसका टिप भी नैरो है, बेस भी नैरो है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे बेसेस कहते हैं क्रायोलास बेस, जिसमें क्या अफेक्शन होता है, कैसे रिपेयर करना है देखेंगे।
हम्म, हम्म।
और
डेफिनेटली सर, तो क्या इसे भी कोई और नाम से पुकारा जाता है?
यस, पेंसिल ब्रेस्ट या टीचर्स फेवरेट ब्रेस्ट, because वो यूज़ करते हैं ना चॉक।
हम्म। ओके। हाँ, हाँ, हाँ।
तो ऐसे ब्रेस्ट को अलग-अलग नाम इसलिए है कि भाई उसको कपड़े पहनने के बाद या बहुत बार ब्रा पहनने के बाद उसका एलिवेटेड रहते हैं, शेप मेंटेन नहीं रहता है।
हम्म।
तो ऐसे केस को समझो पार्टनर के लगता है उसे हम कुछ रिकंस्ट्रक्शन करना है, तो फिलर्स है, फैट फिलर्स है, ज़रूरत पड़े तो जो भी साइज़ के इम्प्लांट है, ब्रॉड बेस इम्प्लांट है या कोनिकल इम्प्लांट है, उसे करके हम अच्छा कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो फ्रेंड्स, ये डिस्कशन करने का एक ही पर्पज़ था, एक ही मकसद था कि आपके मन में कोई डाउट ना आ जाए। ऐसे 27 प्रकार मिलेंगे, वो भी नॉर्मल है, कुछ चेंज करके लेना है तो कॉस्मेटिक सर्जरी करके नॉर्मल कर सकते हैं, विशेषज्ञ सेक्सोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट, एंड्रोलॉजिस्ट को दिखा के आपकी जो डाउट्स है क्लियर करें और अपना निजी लाइफ अच्छी तरह से एंजॉय करें।
Definitely sir, thank you so much, आपने ये सारी चीज़ें हमारे साथ शेयर की।
या
पर सर समय की थोड़ी सी पाबंदी, इसलिए आज के एपिसोड में हमें यहीं पे रुकना पड़ रहा है।
श्योर या।
पर दर्शकों, आप भी डॉक्टर साहब की सलाह ले सकते हो। आपके स्क्रीन पे जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप देख रहे हो उसके जरिए आप सर की अपॉइंटमेंट ले सकते हो और बहुत ही पॉजिटिव तरीके से आपको सर का कंसल्टेशन जरूर मिलेगा। और आपके लिए खुशखबरी ऐसी है कि डॉक्टर साहब का साउथ mumbai में कुलाबा में नया सेंटर शुरू है, तो डेफिनेटली आप कुलाबा सेंटर में भी सर का अपॉइंटमेंट लेके कंसल्टेशन जरूर पा सकते हो। चलिए दोस्तों, आज के शो में समय हो चला है यहीं पे रुकने का। शुक्रिया।